हिल्लो फ्रेंज आज फिडों में जानते हैं संकट मोचन ड्रॉप के फाइदे नुसकान और इस्तमाल करने की पूरी जानकरी संकट मोचन ड्रॉप के फाइदे पेट की समंदित सभी विमारियों के लिए संकट मोचन ड्रॉप फाइदे मन्थ है उल्टी, दस्त, पेट दरत, विसुची का, बदजमी, ग्यास की, ग्यास जी मच लाने में लागदायक है पेट में होने वाली ग्यास से छुटकरा देता है, पेट साप करने में मदद करता है पूराने से पूराने कप से रात दिलाता है पेट फुलने की समस्य से छुट करा देता है पेट के आतों को शक्ती देता है पाचन शक्ती हो मजबुत करता है दस जादा होने लगता है और शरीर कमजोर पड़ जाता है चेरक पिला पड़ जाता है अईसी दशा में संकट मोचन दीन में तीन बार 10 से 20 बून दो तोले पानी के साथ आवशक्ता नुसार रोज देना चाहिए तुरंत लाप मिलता है खासी तता दमा खासी में संकट मोचन ड्रॉप की 10 से 15 बून पाश दिन तक देना चाहिए फायदा मिलेंगा फ्रेंस आपको भूक नहीं लगती है तो आप संकट मोचन ड्रॉप की 10 से 15 बून दिन में तीन बार लेनी चाहिए फ्रेंस यह है संकट मोचन ड्रॉप के फायदे अब जानते हैं संकट मोचन ड्रॉप के इस्तमाल के बारे में तो संकट मोचन के लिए किसी विशेश अनुपात की आवशक्ता नहीं है संकट मोचन दो तोले पानी के साथ प्रत्यक तीसरे या चौते घंटे में देना चाहिए जब तक की रोगिप पूर्णत सुवस्तन हो जाए खूरा एक साल तक दो से चार बुन देना चाहिए दो से तीन साल तक चार से साथ बुन देना चाहिए पाच से चार से साथ साल तक छे से दस बुन साथ से पंद्रा साल तक दस से पंद्रा बुन देना चाहिए बड़ों को 10 से 20 बुन्द, दो तोले पानी के साथ तता हालत के नुसार देना चाहिए प्रयोक से पूर्मत, शीशी हिला लेनी चाहिए छोटे बच्चों को थोड़े दूद के साथ देना चाहिए अनुपा, मक्कन, दूद, उबले हुए चावल, साबुदाना लिया जा सकता है परन्तु मास, तरकारी तता, फल बिल्कुल नहीं लेना चाहिए सिगरेट बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए अब जानते संकट मोचन डॉप के नुसकान के बारे में तो इसमें 100% आयरुवेदिक होशेदी है कपूर, सत, अजवाइन, पेपरमेन, फूल, लवंग तेल, दालचिनी तेल, सोब तेल, पदीना तेल, निलगरी तेल, लवन, रॉक, शीरा, इतियदी से इसे बनाय जाता है संकट मोचन डॉप आपको मार्केट में आराम से मिल जाएंगा वैसे तो आप उनलाइन भी पर्चेस कर सकते हैं बात करते हैं इसके MRP के बारे में तो MRP 33 रुपस की MRP है और आपको 10 एमिल डॉप मिलता है तीन साल की एक्सपेडिरेट के साथ फ्रेंड्स यह है संकट मोचन डॉप की पूरी जान करें अगर आपको किसी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं फ्रेंड्स थीकि धन्यवाद